मैं राम सिंह सर, कक्षा दस, विषय सामाजिक विज्ञान सामाजिक विज्ञान में भूगोल। इसके पहले हम लोग अगले वीडियो में भूगोल का पाठ एक देख चुके हैं। अब इस वीडियो में हम लोग भूगोल का पाठ दो देखेंगे, जिसमें पाठ का नाम है वन एवं वन्य जीव संसाधन। वन एवं वन्य जीव संसाधन। सबसे पहले हम लोग इसमें देखेंगे जैव विविधता। जैव विविधता से आप क्या समझते हैं या जैव विविधता किसे कहते हैं? तो जैव विविधता जीव मंडलों में पाए जाने वाले जीवों की विभिन्न जातियों में पाई जाने वाली विविधता है। यानी जैव विविधता किसे कहते हैं? जो विभिन्न प्रकार के जीवमंडल में जीव पाए जाते हैं, उसमें जो भिन्नता देखने को मिलती है उसी को क्या कहा जाता है? जैव विविधता। दूसरे शब्दों में कहें तो जैव विविधता वनस्पति एवं प्राणियों में पाए जाने वाली जाति विभेद को प्रकट करती है। तो दूसरे शब्दों, पहले तो हम देखें जो कि जीवों में जो विभिन्नता देखने को मिलती है उसी को क्या कहते हैं? जैव विविधता। दूसरे शब्दों में क्या क्या है? ये जो जीवमंडल में, जैवमंडल में देखेंगे जो वनस्पति और प्राणियों में जो विभेद, जाति में विभेद देखने को मिलती है उसे ही हम क्या कहते हैं? जैव विविधता। पर्यावरण ह्रास के कारण जीवों की अनेक प्रजातियां लुप्त हो गई हैं तथा संकटग्रस्त हैं। तो इस तरह से देखेंगे हमारे पर्यावरण में कुछ कमी ह्रास होने के कारण हमारे पर्यावरण में जो उपस्थित अनेक जीव जंतु थे, कुछ उसमें से लुप्त हो चुके हैं और कुछ संकटग्रस्त माने कुछ समाप्त होने वाले हैं। तो इस तरह से हम लोग देख लिए कि जैव विविधता किसे कहते हैं या जैव विविधता क्या होता है। माना जीवमंडल में जो जीवों में विविधता देखने को मिलती है उसी को, या भिन्नता देखने को मिलती है उसी को जैव विविधता कहते हैं। या जो जैवमंडल में वनस्पति और प्राणियों में जाति विभेद देखने को मिलता है उसे भी क्या कहते हैं? जैव विविधता। तो इस तरह से हम लोग आगे देखेंगे कुछ हमारे पर्यावरण से जो जातियाँ लुप्त हो चुकी हैं और कुछ संकटग्रस्त हैं। जैसे लुप्त जातियाँ जो पूर्ण रूप से हमारे पर्यावरण से क्या हो गई हैं? समाप्त हो गई हैं। तो ऐसे जातियों को क्या कहते हैं? लुप्त जातियाँ। माने जो हमारे पर्यावरण से पूर्ण रूप से समाप्त हो गई हैं ऐसे जातियों को क्या कहते हैं? लुप्त जातियाँ। लुप्त जातियों में जैसे कुछ उदाहरण देख लेंगे हम लोग, एशियाई चीता और गुलाबी सिर वाली बत्तख। माने ये देखेंगे क्या है कि हमारे पर्यावरण से पूर्ण रूप से क्या हो गई हैं? समाप्त। तो ऐसे जातियों को लुप्त जातियाँ कहा गया।
और कुछ ऐसी जातियाँ हैं जो संकट माने कुछ अभी हैं और भविष्य में वह खत्म होने के स्थिति में है तो ऐसे जातियों को हम लोग क्या कहते हैं? संकटग्रस्त जातियाँ। यानी ऐसी जातियाँ जो अभी हैं लेकिन भविष्य में वह खत्म होने की स्थिति में हैं तो ऐसी जातियों को संकटग्रस्त जातियाँ कहते हैं। जैसे उदाहरण तौर पर देख लेंगे कि कौन कौन सी ऐसी जातियाँ हैं। काला हिरन, मगरमच्छ, गैंडा, भारतीय जंगली गधा आदि ऐसे ये सब जातियाँ हैं जो धीरे धीरे हमारे पर्यावरण से समाप्त होने की स्थिति में हैं। तो इस तरह से हम लोग देख लिए जैव विविधता और कुछ लुप्त जातियाँ, कुछ संकटग्रस्त जातियाँ। जो समान जातियाँ इस तरह से जो जन इस समय हैं वर्तमान में, शेर, बाघ, चीता, हिरन, ये सब तो क्या हैं आपके समान जातियाँ के अंतर्गत आती हैं जो वर्तमान में उपस्थित हैं। अब आगे हम लोग बढ़ेंगे, आगे देखेंगे जैव विविधता का मानव जीवन के लिए महत्व। मानव को भोजन, आवास एवं परिवेश संबंधी विभिन्न आवश्यकताओं और अपने अस्तित्व के लिए जैव विविधता पर ही निर्भर रहना पड़ता है। तो इस तरह से देखेंगे किस तरह से हम कह सकते हैं कि जो मानव है वह मानव जीवन के लिए जैव विविधता बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उसकी जो मनुष्य की जो कुछ आवश्यक चीज़ें हैं उन जैव विविधता के कारण ही वह उनको उपलब्ध हो पाती हैं या उन पर निर्भर रहना पड़ता है। तो इस तरह से देखेंगे जैव विविधता के उपभोग की दृष्टि से ही मानव ने अधिक उपयोगी प्राणियों और पौधों को पालतूकरण किया। कृषि एवं पशुपालन इसी आवश्यकता का परिणाम है। तो इस तरह से कह सकते हैं कि जैव विविधता का मानव जीवन के लिए बहुत उपयोगी है या महत्वपूर्ण है। तो किस तरह से, क्योंकि जो मनुष्य है वह भोज अपने भोजन के लिए, आवास के लिए, परिवेश के लिए, विभिन्न ज़रूरतों के लिए वह क्या है कि वह जैव विविधता विविधता पर ही निर्भर रहता है, क्योंकि उसमें विभिन्न प्रकार के जैसे कुछ पशुओं को वह पालता है तो जैसे उसे कुछ दूध प्राप्त होता है, खाद प्राप्त करता है, ऐसे कुछ अन्य वस्त्रों के लिए उनके बाल का उपयोग करता है। तो इस तरह से जैव विविधता के कारण ही वह अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करता है। तो इस आधार पर हम कह सकते हैं कि मानव जीवन के लिए जैव विविधता बहुत आवश्यक है और उसके द्वारा ही मनुष्य अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करता है। आगे हम लोग देखेंगे प्रशासनिक आधार पर वनों के प्रकार। प्रशासनिक आधार पर वनों के तीन, वनों को तीन वर्गों में बांटा जाता है। तीन वर्गों में बांटा जाता है। तो पहला जो है इसमें देखेंगे पहला वर्ग कौन सा है? आरक्षित वन। वे वन जो इमारती लकड़ी अथवा वन उत्पादों को प्राप्त करने के लिए स्थायी रूप से सुरक्षित कर लिए गए हैं और इनमें पशुओं को चराने तथा खेती करने की अनुमति नहीं दी जाती है, तो ऐसे वनों को क्या कहा जाता है? ऐसे वनों को आरक्षित वन कहा जाता है। यानी ऐसे वे वन जो इमारती लकड़ी या वन उत्पादों की को प्राप्त करने के लिए उनको पूर्ण रूप से सुरक्षित कर लिया गया हो तो और उसमें पशुओं या खेती करने की अनुमति नहीं दी जाती है, तो ऐसे वनों को ही क्या कहा जाता है? आरक्षित वन कहा जाता है। अगला देखेंगे जो प्रशासनिक आधार पर जो अगला वन है वह कौन सा है? वह है सर संरक्षित वन। वे वन जिनमें पशुओं के चराने व खेती करने की अनुमति कुछ विशिष्ट कुछ विशिष्ट प्रतिबंधों के साथ प्रदान की जाती है, तो ऐसे वनों को क्या कहा जाता है? संरक्षित वन। तो इस तरह से हम लोग देख रहे थे कि प्रशासनिक आधार पर वन कितने प्रकार के होते हैं। पहला आरक्षित वन देख लिए। आरक्षित वन के अंतर्गत वे वन होते हैं जिनको देखेंगे इमारती लकड़ी या कुछ उत्पाद के लिए पूर्ण रूप से उस पर उसको अस्थायी रूप से सुरक्षित कर लिया गया हो और उसमें पशुओं और खेती करने की अनुमति नहीं दी जाती है ऐसे क्षेत्रों में, तो ऐसे वन को हम लोग क्या कहते हैं? आरक्षित वन। और संरक्षित वन वे वन है जो पशुओं और खेती करने के लिए कुछ विशिष्ट प्रतिबंधों के अनुसार के साथ साथ उसमें अनुमति दी जाती है, तो ऐसे वन को हम लोग क्या कहते हैं? संरक्षित वन कहते हैं। ऐसे वन को क्या कहते हैं? संरक्षित वन। अगला जो देखेंगे प्रशासनिक आधार पर वनों के प्रकार में अवर्गीकृत वन। वे वन हैं जो अधिकांश दुर्गम हैं। अत्यधिक ऊंचाई एवं सघनता के कारण इन वनों में प्रवेश किए जा किए जा रहे हैं। उत्तराखंड में नंदा देवी आरक्षित क्षेत्र इसी का प्रमुख उदाहरण है। तो इस तरह से देखेंगे जो हमने पहले देख लिया आरक्षित वन, संरक्षित वन और अवर्गीकृत वन। तो अवर्गीकृत वन के अंतर्गत उनको रखा जाता है जहाँ पर देखिएगा अधिकांश दुर्गम माने बहुत मुश्किल है पहुँचना, जैसे बहुत ऊंचाई पर या बहुत सघनता के कारण उनमें प्रवेश पाना संभव नहीं है, तो ऐसे वनों को अवर्गित वन के अंतर्गत रखा जाता है। तो इस तरह से हम लोग देख लिए कि प्रशासनिक आधार पर वन कितने प्रकार के होते हैं, आरक्षित वन, संरक्षित वन, अवर्गीकृत वन। अब आगे हम लोग बढ़ेंगे, मानव क्रियाओं द्वारा प्राकृतिक वनस्पति जात और प्राणी जात के ह्रास के कारण, माने जो मनुष्य के क्रियाओं के द्वारा जो प्रकृति में वनस्पति और कुछ प्राणी जातियों में ह्रास या कमी आई है, तो उन क्रियाओं को देखेंगे किसके कारण उनके माने संख्या में कमी देखने को मिली है। तो सबसे पहले देखेंगे पहला कारण जिसके वजह से वनस्पति जगत और प्राणी जगत में कमी आई है। पहला, मानव ने अपनी विभिन्न प्रकार की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए प्रकृति के अनेक पदार्थों को संसाधनों में परिवर्तित कर लिया है। इसी कारण मानव ने वन एवं वन्य जीवों को भारी नुकसान पहुंचाता है। तो इस तरह से देखेंगे पहला सबसे प, प, पहला कारण यह है कि मनुष्य अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए जो भी पर्यावरण में जीव या वनस्पति हैं उनको दूसरे रूपों में परिवर्तित कर लिया है, जिसके वजह से भी क्या हुआ, भारी नुकसान वनस्पति क्षेत्र में और जीव जीव जंतु क्षेत्र में देखने को मिलता है। इस तरह से यह पहला कारण है कि मनुष्य अपनी आवश्यकताओं के पूर्ति के लिए उनका दूसरे रूप में परिवर्तित कर देना भी क्या है, उनका पर्यावरण में कमी है। अगला जो देखेंगे, अगला जो कारण है वह है भारत में वनों एवं वन्य जीवों की सबसे अधिक हानि उपनिवेश काल में रेल लाइन, कृषि व्यवसाय और खनन क्रियाओं में वृद्धि से हुई। देखेंगे सबसे ज़्यादा जो हमारे पर्यावरण या पर्यावरण के वनस्पति जात और प्राणी जात में आ, कमी आई है तो वह उपनिवेशवाद काल में, जब यहाँ पर अंग्रेज शासन कर रहे थे तो वह रेल लाइन, कृषि व्यवसाय और खनन क्रियाओं को बढ़ाने के लिए वनों को और जीव जंतुओं को काफ़ी व्यवसाय करने की दृष्टि से उनको क्षति पहुँचाया। तो इस तरह से देखेंगे यह भी एक कारण है, उपनिवेशवाद भी या उपनिवेशवाद भी एक कारण था जिसकी वजह से हमारे पर्यावरण से वनस्पति जात और प्राणी जात में कमी देखने को मिली। अगला जो कारण है हम लोग देखेंगे, अगला कारण वह है भारत में स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद जैसे तैसे जनसंख्या में वृद्धि हुई। जैव विविधता का विनाश और भी अधिक तीव्र गति से हुआ। कृषि के अतिरिक्त मानव ने बड़े बाँध और आवास भी बनाए। देखिए, यह भी एक कारण है जिसके कारण हमारे पर्यावरण से वनस्पति और जीव जंतुओं में कमी आई, क्योंकि जन स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद हमारे यहाँ देश में जनसंख्या बढ़ी और उनकी आवश्यकता बढ़ी, जिसके वजह से वह तीव्र गति से वनों को काटा, कृषि कार्य करने के लिए, व्यवसाय करने के लिए, और इसके साथ साथ बाँध बनाए, ये आवास बनाए, जिसके वजह से भी हमारे पर्यावरण से वनस वनस्पतियों और प्राणी जगत में कमी देखने को मिला। तो इस तरह से इस वीडियो में बस इतना ही। अगले वाले वीडियो में इसके आगे हम लोग अध्ययन करेंगे।